नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ Shipra Saini. बड़ी खबर, Maharashtra में NCP और शिवसेना के कार्यकर्ता आमने सामने आ गए हैं। जबरदस्त झड़प दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ताओं के बीच हुई है। आपको बता दें, Maharashtra में तीनों ही सहयोगी पार्टी यानी Congress, NCP और शिवसेना के कार्यकर्ता आए दिन एक दूसरे से लड़ते झगड़ते नजर आ जाते हैं। और अब Maharashtra के Bhiwandi में इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में शिवसेना और NCP के कार्यकर्ताओं के बीच जबरदस्त झड़प देखी गई है। वीडियो जो है सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको बता दें, NCP जिला अध्यक्ष गणेश गुलवी Maharashtra सरकार में अपने ही सहयोगी शिवसेना के उम्मीदवार के अनधिकृत बैनर को लेकर शिकायत करने पहुंचे थे, लेकिन इस दौरान ही वहां जबरदस्त झड़प दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ताओं के बीच हो गई है। आपको बता दें, दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ताओं के बीच पहले बहस हुई, उसके बाद एक दूसरे पर कुर्सी फेंकी गई और ये पूरा जो मामला है चुनाव आयुक्त के सामने ही हुआ है। ये जबरदस्त लड़ाई जो हुई है ये चुनाव आयुक्त के सामने ही हुई है। Maharashtra में महागठबंधन सरकार के सहयोगी दल शिवसेना और NCP के बीच दरअसल लंबे समय से Bhiwandi नगर निगम को लेकर ये बहस चल रही है, ये जो टक्कर है ये चल रही है और उसका ही नतीजा है कि अब Bhiwandi में इलेक्शन ऑफिस में ही इन दोनों कार्यकर्ताओं के बीच पहले बहस हुई जबरदस्त और उसके बीच वो हाथापाई पर उतर आए। आपको बता दें, NCP जिला अध्यक्ष गणेश गुलवी द्वारा दरअसल शिवसेना उम्मीदवार प्रवीण गुलवी के बैनर का विरोध करने के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच ये पूरी झड़प हुई है और इसका जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। जिस तरीके से Maharashtra में शिवसेना और जो NCP है वो दरअसल सहयोगी दल है, गठबंधन की वहां सरकार है और उनके ही कार्यकर्ता, दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ता आपस में झगड़ते नजर आ रहे हैं। पहले बहस हुई और उसके बाद जिस तरीके से एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकी गई और गाली गलौज किया गया, वो साफ तौर पर जो वीडियो वायरल हो रही है उसमें दिखाई दे रहा है। तो किस तरीके से Maharashtra में अब ये जो सहयोगी दल हैं NCP, Congress और शिवसेना, इनके ही कार्यकर्ता आपस में भिड़ते नजर आ रहे हैं। इसकी बानगी साफ तौर पर देखने को मिलती है। इससे पहले Congress के साथ भी ये चीजें सामने आ चुकी हैं और अब जिस तरीके से Bhiwandi नगर निगम चुनाव जो आने वाले हैं चुनाव, उसको लेकर दरअसल ये जो टक्कर है ये Maharashtra में शिवसेना और NCP के बीच Bhiwandi नगर निगम को लेकर चलते ये जो पूरी बहस है, ये पूरी झड़प है, ये देखने को मिली है दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ताओं के बीच। फिलहाल इस पूरे मामले का संज्ञान लेते हुए Bhiwandi के जो चुनाव आयुक्त हैं, जिनके सामने ये पूरा जबरदस्त ड्रामा हुआ है, दोनों ही पार्टियों के कार्यकर्ताओं की झड़प हुई है, ये हुआ है, उन्होंने दरअसल उन लोगों के खिलाफ सरकारी काम में बाधा डालने के लिए शिकायत दर्ज कर ली है। शांतिनगर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया।
मामले की अब जांच की जा रही है। एक और तो जहां NCP और शिवसेना के कार्यकर्ता आपस में भिड़ते नजर आ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर दरअसल Maharashtra में बीएमसी के चुनाव आने वाले हैं, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से वहां जो राजनीति है वो हो रही है उसको लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर क्या बीएमसी के इन चुनावों में ये जो पार्टियां हैं शिवसेना, NCP और Congress एक साथ चुनाव लड़ेंगी या फिर अलग-अलग चुनाव लड़ेगी, इसको लेकर तस्वीर साफ नहीं है। लेकिन जिस तरीके से बीएमसी के जो नगर निगम के जो चुनाव हैं उसमें जिस तरीके का रिजल्ट रहा है अब तक ये माना जा रहा है कि अलग-अलग ही ये पार्टी चुनाव लड़ सकती है। फिलहाल आपको बता दें राज्य में गठबंधन की सरकार है, NCP, शिवसेना और Congress तीनों ही पार्टियां मिलकर वहां एक गठबंधन की सरकार बनाए हुए हैं। लेकिन अब जिस तरीके से बीएमसी के चुनाव आने वाले हैं उसको लेकर अब तीनों ही पार्टियों के बीच जबरदस्त टकराव की स्थिति वहां देखने को मिल रही है। हाल ही में अपने मुखपत्र सामना के जरिए शिवसेना Congress पर निशाना साध चुकी है, यूपीए अध्यक्ष को लेकर सवाल खड़ा कर चुकी है। किस तरीके से NCP को वो दरअसल अपने सहयोग चाहती है, वहीं Congress को अपने से अलग करने की कोशिश में जिस तरीके से शिवसेना जुटी हुई है उसको लेकर भी काफी तनातनी Congress और शिवसेना के बीच हाल ही में Maharashtra में देखने को मिली। लेकिन अब जिस तरीके से तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं कि अब जो गठबंधन में पार्टी है उनके ही कार्यकर्ता एक दूसरे पर हमलावर हैं, एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकी जा रही है, जबरदस्त लड़ाई उन कार्यकर्ताओं के बीच देखने को मिली है। तो तस्वीर बिल्कुल भी साफ होती नजर नहीं आ रही है कि आखिर अब बीएमसी चुनाव में शिवसेना करेगी तो क्या करेगी, ये बड़ा सवाल है। दरअसल बीएमसी चुनाव को लेकर ये तीनों ही पार्टियां आपस में तालमेल ही नहीं बैठा पा रही हैं। बीएमसी में विपक्ष की भूमिका जो निभा रही है वो Congress और NCP और सपा जैसे दल हैं। वहीं जो शिवसेना का तानाशाही रवैया है वो दरअसल इन्हीं पार्टियों को वहां पसंद नहीं आ रहा है, भले ही वहां गठबंधन की सरकार हो, लेकिन जिस तरीके से शिवसेना अपने ही कामों में अड़ी रहती है, अपने ही मत आगे रखती है, उसको लेकर दरअसल तनातनी वहां देखी गई है कि किस तरीके से हाल ही में औरंगाबाद शहर का नाम बदलने को लेकर भी वहां काफी चर्चाएं हुई, जिस पर शिवसेना और congress party आमने सामने आ गई। Congress party इसके लिए तैयार नहीं है कि वहां किसी भी शहर का नाम बदला जाए। उनके नेता साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि दरअसल गठबंधन की सरकार है, ऐसे में मिलजुल कर ही कोई फैसला होगा, लेकिन वो किसी भी शहर का नाम बदलने के लिए वहां तैयार नहीं है। Bhiwandi में जिस तरीके से इलेक्शन ऑफिस में शिवसेना और NCP के कार्यकर्ताओं में झड़प हुई है, अब इन्होंने एक और सवाल खड़ा कर दिया है कि क्या बीएमसी में अब ये तीनों ही पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ेगी, ये एक बड़ा सवाल है। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि Maharashtra में भले ही तीनों पार्टियां NCP, Congress और शिवसेना मिलकर वहां की सत्ता को संभाल पा रही हो, लेकिन बीएमसी के चुनाव में बिल्कुल भी तालमेल उनके बीच नहीं बैठ रहा है। कार्यकर्ता आपस में झगड़ते नजर आ रहे हैं। वहीं स्थानीय निकाय चुनाव में उनका साथ रह पाना मुश्किल है, क्योंकि पिछले 35 सालों से दरअसल शिवसेना जो है वो Congress और NCP के विरुद्ध ही वहां चुनाव लड़ती आई है। आपको बता दें, हाल ही में विधानसभा चुनाव में ही शिवसेना ने एनडीए से अलग होने का फैसला किया था, BJP से अलग होने का फैसला किया था और उसके बाद उन्होंने अपनी विरोधी पार्टी यानी NCP और Congress के साथ वहां गठबंधन किया था। तो अब जिस तरीके से तस्वीरें हैं वो दरअसल ये बयां कर रही हैं कि Maharashtra में जो बीएमसी के चुनाव आने वाले हैं उसमें इन तीनों पार्टियों का एक साथ आना मुश्किल है, क्योंकि शिवसेना पर साफ तौर पर ये तमाम पार्टियां आरोप लगाती आई हैं कि दरअसल इनका तानाशाही रवैया ही रहा है, हर फैसले शिवसेना के होते हैं। Congress और NCP लगातार उस पर सवाल खड़ा करती है, लेकिन जो राजनीतिक समीकरण है वो लगातार बदल रहे हैं, क्योंकि एक और शिवसेना NCP का साथ वहां चाहती है, NCP की तारीफ करती अब नजर आती है, Sharad pawar को वो यूपीए का अध्यक्ष बनाना चाहती है, वहीं दूसरी ओर Rahul gandhi से लेकर congress party और यूपीए गठबंधन पर जबरदस्त हमला करती है। तो तस्वीर साफ नहीं है कि आखिर शिवसेना चाहती क्या है। ये तो बिल्कुल साफ है कि शिवसेना फिलहाल अपनी जो उसकी राजनीतिक राह थी, उसकी पार्टी की जो सोच थी, उससे पूरी तरीके से भटक चुकी है, क्योंकि राजनीति लगातार उनकी जो पार्टी है वो कहीं ना कहीं कमजोर हो रही है। वहीं केंद्र सरकार पर हमलावर होने के चक्कर में शिवसेना अपनी राह पूरी तरीके से भटक चुकी है और अब बीएमसी चुनाव आने वाले हैं, ऐसे में लगातार वो बीएमसी चुनाव में उसकी जो राजनीतिक राह है वो भी समझ नहीं आ रही है, क्योंकि Congress और NCP से लगातार जो वहां उनके कार्यकर्ता हैं शिवसेना के साथ भिड़ते नजर आते हैं। और अब एक और जो तस्वीर सामने आई है वो भी यही बयां कर रही है। आपको बता दें, जिस तरीके से अब Maharashtra में ये तीनों ही पार्टियां जो कि एक दूसरे के विरुद्ध अब तक चुनाव लड़ी थी, अब साथ आई हैं, ऐसे में जो इनके कार्यकर्ता हैं उनके लिए दरअसल मुश्किल खड़ी हो गई है कि अब चुनाव आने वाले हैं, ऐसे में कोई भी अपनी सीट छोड़कर दूसरे को नहीं देना चाहता है। तो ये पूरी स्थिति है जो Maharashtra में बन रही है और अब Maharashtra में जो राजनीति है वो कहीं ना कहीं चुनावों से पहले अब साफ हो जाएगी स्थिति कि आखिर कौन सी पार्टी किसका साथ देगी। लेकिन शिवसेना लगातार मुश्किल में फंसती नजर आ रही है। BJP लगातार निशाना साध रही है कि आखिर किस तरीके से शिवसेना जो है वो बाला साहेब ठाकरे की पार्टी थी, उनकी एक अपनी अलग सोच थी, लेकिन अब उस सोच से वो पूरी तरीके से भटक चुकी है और अब NCP और Congress की भाषा ही शिवसेना बोल रही है। लेकिन वहीं दूसरी ओर बीएमसी चुनाव के मद्देनजर अब तस्वीर पूरी तरीके से अभी तक साफ नहीं है, क्योंकि हर रोज एक दूसरे की पार्टी के कार्यकर्ता एक दूसरे पर झगड़ते नजर आते हैं, एक दूसरे पर से हाथापाई करते नजर आते हैं। और अब एक और तस्वीर जिस तरीके से सोशल मीडिया पर छाई हुई है, सोशल मीडिया पर यह वीडियो लगातार वायरल हो रही है, जिसमें Bhiwandi नगर निगम में जिस तरीके से एक बैनर को लेकर ये पूरा बवाल हुआ है। NCP के नेता ने शिवसेना के नेता पर उनके बैनर पर आरोप लगाया था और जिसके बाद ये पूरी झड़प देखने को मिली है। तो NCP और शिवसेना के कार्यकर्ता अब एक दूसरे से भिड़ते नजर आ रहे हैं वहां। तो लगातार जो गठबंधन है वो टूटने की कगार पर है। Congress ये साफ तौर पर शिवसेना को चेतावनी दे चुकी है कि अगर ऐसे ही शिवसेना का तानाशाही रवैया रहा तो Maharashtra में सरकार गिर सकती है। तो Congress अपनी जो सोच है वो साफ कर चुकी है, लेकिन वही शिवसेना अब जिस NCP का साथ चाहती थी अब उसके भी कार्यकर्ता एक दूसरे से भिड़ रहे हैं। तो तस्वीर Maharashtra की बिल्कुल भी साफ नहीं है, लेकिन Maharashtra की सरकार मुश्किल में है ये तो साफ है। फिलहाल आपके इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।